हरियाणा की राजनीति में इससे पहले शायद किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इस तरीके का कोई सघन अभियान चलाया हो, शायद किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ही शायद ही इतना जबरदस्त पॉलिटिकल कैंपेन किया हो जितना आम आदमी पार्टी आने वाले दिनों में हरियाणा में कैंपेन में अपनी ताकत झोंकने जा रही है। हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पिछले सप्ताह ये बताया था कि आम आदमी पार्टी ने पूरी ताकत के साथ Haryana vidhansabha चुनाव लड़ने का फैसला किया है। अगले पंद्रह दिनों में आम आदमी पार्टी हरियाणा के अंदर 45 बड़ी रैलियां करने जा रही है। हर दो विधानसभा पर एक चुनावी रैली हरियाणा के अंदर आम आदमी पार्टी अगले पंद्रह दिनों के अंदर करेगी और हमारी पूरी टॉप लीडरशिप आम आदमी पार्टी के सबसे बड़े नेता हरियाणा में इन चुनावी रैलियों को संबोधित करेंगे, जिसमें पंजाब के मुख्यमंत्री माननीय सरदार भगवंत मान जी, अरविंद केजरीवाल जी की धर्मपत्नी श्रीमती सुनीता केजरीवाल जी, राज्यसभा के अंदर आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह जी, राष्ट्रीय संगठन महामंत्री संदीप पाठक जी और स्टेट की पूरी लीडरशिप इस पूरे कैंपेन में शामिल होगी। 26 तारीख यानी कल से इस अभियान की शुरुआत होने जा रही है और अभियान की शुरुआत बरवाला और डबवाली विधानसभा से कल की जाएगी। ये दो रैलियां, एक बरवाला में और एक डबवाली में, ये होने जा रही है और माननीय मुख्यमंत्री भगवंत मान जी इन रैलियों को संबोधित करेंगे। इसके बाद 27 तारीख को सुनीता केजरीवाल जी सढौरा विधानसभा में रैली को संबोधित करेंगी। 28 तारीख को गढ़ी सांपला किलोई और भिवानी दो जगह पर श्रीमती सुनीता केजरीवाल जी की ये विशाल रैलियां होंगी। पानीपत रूरल, आदमपुर और फतेहाबाद में 28 और 29 तारीख को संजय सिंह जी तीन बड़ी रैलियों को संबोधित करेंगे। आज से पहले जितनी भी पार्टियों की सरकार रही वो कोई भी ये मूलभूत जरूरत हरियाणा के लोगों की पूरी नहीं कर पाया। इस संदेश को लेकर के कि एक मौका हरियाणा के लोग अपने बेटे अरविंद केजरीवाल को दें, इस संदेश को लेकर के हमारी सारी टॉप लीडरशिप और हरियाणा के सभी नेता इन रैलियों में जाएंगे लोगों से बातचीत करेंगे और लोगों के सामने ये तीसरा विकल्प प्रस्तुत करेंगे कि अगर आप एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई इस सवाल से परेशान है, हर चुनाव में ये सवाल आपके सामने आता है, तो इस बार कुएं और खाई के बीच से तीसरा रास्ता आम आदमी पार्टी की तरफ आता है। बाहें खोल करके आम आदमी पार्टी का स्वागत कीजिए और आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल जी की इन पांचों गारंटियों को पूरी ताकत से हरियाणा में पूरा करने की कोशिश करेगी।